हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMkC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज वापस ये वीडियो क्वार्टर थ्री के Result से रिलेटेड है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है बड़े बड़े कंपनी के Q three के Result आ रहे हैं। सो उसी से रिलेटेड एक ऐसी कंपनी जो कि अपने industry में लीडिंग कंपनी है, क्योंकि दूसरी कोई कंपनी जो कुछ भी है सिर्फ नाम मात्र के लिए, अगर हम लोग देखते तो ये कंपनी का बिजनेस उस सेक्टर में बहुत ही ज़ोरों शोरों से चलता है। एंड मुझे ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है, आप Result देख के भी अंदाज़ा लगा सकते हो क्या शानदार Result कंपनी ने प्रेजेंट किए है। तो बहुत सारे लोगों को अच्छा लगा होगा कि शानदार Result प्रेजेंट किए, क्या ये कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में रहेंगी। सो डेफिनेटली ये शेयर मेरे पोर्टफोलियो में, मैंने आपको भी कहा था कि ये शेयर आप ले सकते हो, क्योंकि मैंने जैसे वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया, थंबनेल में भी आप लोगों ने देखा होगा कि ये बिजनेस को जो कंपटीशन है वो नाम के लिए है ही नहीं, वो सिर्फ एक ही कंपनी काम करती है वहाँ पे। एंड ज़बरदस्त Result यहाँ पे उसने पेश किया है। सो फ़ायदा ज़रूर होगा क्योंकि वो Monopoly वाला बिजनेस है। मैंने Monopoly वाला बिजनेस से रिलेटेड एक वीडियो भी बनाया था, वहाँ पे भी मैंने वो कंपनी आप लोगों को दिखा दी थी। तो चलिए दोस्तों, मैं किस कंपनी से यहाँ पे बात कर रहा हूँ, तो ये कंपनी यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ जिसका नाम है पीडीलाइट इंडस्ट्रीज़। बहुत सारे लोगों के पोर्टफोलियो में ये स्टॉक रहेगा क्योंकि ये स्टॉक में लगभग हज़ार रुपये से आप लोगों को बता रहा हूँ कि इसमें एंटर कर लेना, शानदार शेयर है। कौन से भी लेवल पे एंटर करना, अगर कंपनी का बिजनेस अच्छा है तो लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं होना चाहिए। लोग बोलते हैं मैं पाँच साल होल्ड करूंगा, सो डेफिनेटली आप लोगों ने कौन से भी शेयर पे एंटर करो, पाँच साल में अगर आपको बिलीव है कि वो शेयर डबल जाएगा, सो आप लोगों ने लेवल इतना मटेरियल नहीं होना चाहिए। सौ दो सौ रुपया उन्नीस बीस हमेशा मार्केट में चलता रहता है। सो फिलहाल तो हम लोग बात करेंगे अभी पीडीलाइट इंडस्ट्री की। सबसे पहले डिस्क्लेमर दे दूं, चार्ट पैटर्न अगर आपको देख के लगता है कि Result शानदार है तो ऐसा नहीं है दोस्तों। ये चार्ट पैटर्न Result आने के पहले का है, मतलब Result साढ़े तीन बजने के बाद आ चुके हैं, मार्केट क्लोज हो जाने के बाद आ चुके हैं। एंड ये Result के पहले की जंप है, तीन परसेंट तक की जंप, लगभग पचास पॉइंट की जंप बोल सकते हैं। एंड पंद्रह सौ का इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस लेवल तोड़ के उसके ऊपर क्लोजिंग दिए। एंड जिस तरीके से Result पेश किए और भी अच्छे खासे इंडिकेशन ये कंपनी ने दिए कि और भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे सकता है। तो चलिए दोस्तों, ये तो सारी नॉर्मल बातें कर ली, वापस इधर ज़रूर आएंगे, बट उससे पहले हम लोग कंपनी के Result के ऊपर आ जाते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हो पीडीलाइट इंडस्ट्रीज इस कंपनी के Result मैंने यहाँ पे ओपन कर दिए। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे एंड यहाँ पे थोड़ा सा मैं एडजस्टमेंट कर लेता हूँ तो आप लोगों को समझ में के लिए ईजी आसानी हो जाएगी। सो, फटाफट फॉर्मेलिटी कर लेते हैं। ये है क्वार्टर थ्री के Result, अभी के Result, ये है क्वार्टर टू के Result एंड ये भी है क्वार्टर थ्री के result but year on year basis. तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करेंगे टोटल इनकम कैसा रहा। सो इनकम की बात करें तो ऑब्वियसली रुपीज इन करोड़ है। सो सत्रह सौ करोड़ का इनकम इस बार कंपनी ने बताया, जो कि पिछले क्वार्टर से बहुत ही शानदार है। पिछले क्वार्टर में था वन सिक्स टू एट, सोलह सौ अट्ठाईस करोड़। सो सत्रह सौ करोड़ को पार कर दिए, तो आप चेकआउट कर सकते हो। क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनकम बहुत ही अच्छी है कंपनी की। Total income year on year basis की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ सोलह सौ बीस करोड़ का यहाँ पे इनकम हुआ है। सो डेफिनेटली दोस्तों हम लोग कह सकते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस, उसी के साथ साथ year on year basis company ने शानदार रिजल्ट दिए, क्योंकि सोलह सौ करोड़ तक के रिजल्ट हम लोगों को देखने को मिल रहे थे, बट अभी ये यहाँ पे सत्रह सौ करोड़ को क्रॉस कर दिए। बट चलिए यहाँ पे इनकम की तो बात कर ली, एक्सपेंडिचर भी देख लेते। सो कंपनी के जो एक्सपेंसेस है दोस्तों वो हम लोग कह सकते हैं उन्होंने मेंटेन रखा हुआ है। मतलब जितना पहले कंपनी का खर्चा होता था, लगभग बारह सौ करोड़ के आसपास का खर्चा हुआ है, बारह सौ तेरह सौ करोड़ का खर्चा जितना कंपनी का ईयर ऑन ईयर बेसिस भी उतना ही हुआ करता था। सो हम लोग कह सकते हैं कंपनी ने खर्चे को भी मेंटेन किया है। सो जो लोग यहाँ पे ध्यान से सुन रहे वो इतने इंटेलिजेंट रहेंगे तो उन लोगों को समझ में आया होगा कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। अगर कंपनी ने खर्चा मेंटेन किया है एंड अगर उनके इनकम यहाँ पे बढ़ चुकी है, सो बट ऑब्वियस दोस्तों उनका टोटल Result भी कैसे रहेगा, शानदार रहेगा। सो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि कंपनी का Result कैसे रहा। So net profit before tax के ऊपर हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं। अगर आपको फिगर देखने में दिक्कतें हो रही तो कोई बात नहीं, मैं आपके बोल बोल के बता रहा हूँ, उसके ऊपर भी अगर आप ध्यान दोगे तो आप ईजिली समझ जाओगे। So N P B T net profit before tax चार सौ तैंतीस करोड़ क्या यहाँ पे Result आया हुआ है एन पी बी टी। अगर पिछले क्वार्टर से कंपेयर करें तो तीन सौ बावन करोड़ का हुआ करता था। सो चार सौ तैंतीस एंड तीन सौ बावन आप कंपेयर करो, सो बहुत ही अच्छे Result है। उसी के साथ साथ तीन सौ इकतीस करोड़ तक का यहाँ पे हम लोग को एन पी बी टी पिछले क्वार्टर में देखने को मिल रहा था year on year basis. So बहुत ही शानदार Result यहाँ पे कंपनी ने पेश किया, जो कि एन पी बी टी में हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। बट उसी के साथ साथ यहाँ पे एडजस्टमेंट भी है। सो सारे एडजस्टमेंट को यहाँ पे अगर हम लोग कैलकुलेट करें एंड उसके बाद जो फाइनल फिगर अगर हम लोग यहाँ पे देखें, जिसको हम लोग बोलते हैं एन पी ए टी या फिर profit for the period, so उसको अगर हम लोग फाइनल फिगर्स में बोले सो तीन सौ तीस करोड़ एंड तीस लाख रुपया इतना कंपनी का फाइनल प्रॉफिट यहाँ पे फॉर the period यहाँ पे आया हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर से बहुत ही शानदार है, जो कि तीन सौ चौबीस करोड़ हुआ करता था। एंड अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस बात करें तो बहुत ही आउटस्टैंडिंग दो सौ चौबीस करोड़ हुआ करता था, जो कि अभी तीन सौ तीस करोड़ हो चुका है। आउटस्टैंडिंग Result है दोस्तों, मैं यहाँ पे ऐसा बोल सकता हूँ। वापस जितने भी कंपनियां मैं आप लोगों को यहाँ पे बताए हैं जो Monopoly बिजनेस है, उनका यही फायदा होता है, उनके Result बहुत ही शानदार होते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड सबसे इजी बात, अगर आपको Result समझ में कुछ भी नहीं आया तो आप जाके वहाँ पे बेसिक ई पी एस को भी चेकआउट कर सकते हो। सो कंपनी का ई पी एस इस वक्त का सिक्स पॉइंट फाइव, साढ़े छः रुपये का ई पी एस हम लोगों को देखने को मिल रहा है। अर्निंग पर शेयर अगर हम लोग पिछले क्वार्टर की अगर हम लोग बात करें तो सिक्स पॉइंट थर्टी एट हुआ करता था। सो आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेहतर ही है, but year on year basis four point forty two हुआ करता था, जो कि अभी सिक्स पॉइंट फिफ्टी हो चुका है। लगभग सैंतालीस परसेंट तक की जंप यहाँ पे हम लोगों को ई पी एस में, मतलब यूजुअली इनके प्रॉफिट्स में भी देखने को मिल रही है। शानदार Result है दोस्तों। एंड इसीलिए तो यहाँ पे आप देख सकते हो मार्केट ने ऑलरेडी रिएक्ट कर दिया था, जो कि पचास बेसिस पचास पॉइंट से आज मार्केट ने क्या किया था, जंप ऑलरेडी Result के पीले लगा दिया था। सो उनको बहुत ही लोगों को, आप सभी लोगों को पता है कि एक अंदाजा हो जाता है कि मार्केट में Result कैसे आएंगे। So result as per the expectation ही आए, हम लोग ऐसे बोल सकते हैं। एंड मैं हमेशा आपको लिख के बताना चाहता हूँ, ये जो Result है लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे। देखिए शॉर्ट टर्म में कुछ भी हो सकता है, किसी की गारंटी नहीं है, बट लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही शानदार Result है। एंड बाजार आज जिस तरीके से एक्सपेक्टेशन रखा था उस एक्सपेक्टेशन को पिडिलाइट ने लॉन्ग टर्म के हिसाब से रिजल्ट को फुलफिल कर दिया है। सो, दोस्तों अगर आपको और भी यहाँ पे डिटेल में पढ़ना है तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हो। ये सेगमेंट वाइज इन लोगों ने यहाँ पे सेग्रीगेशन दिया है। सो सेगमेंट रेवेन्यू आप देख सकते हो, consumer bazaar and products, industrial products, other. So इसी से रिलेटेड ये सारी चीज़ें यहाँ पे उन्होंने बता दी है जो कि आप देख सकते हो। उसके बाद आप लोगों को कुछ भी नहीं समझेगा, मतलब सेगमेंट रिजल्ट, उसी के साथ साथ सेगमेंट असेट भी रहती है, सेगमेंट लायबिलिटी भी रहती है। ये सारी चीज़ें अगर आपको सीखनी है तो आप लोगों को अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेवनटीन आपको पढ़ना पड़ेगा, जो कि एक बहुत ही डिटेल स्टैंडर्ड है। सो वहाँ पे फॉर्मूलेज होते हैं एंड उसके बाद आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी। बट ओवरऑल इसकी इतनी कोई ज़रूरत नहीं है, जितना मैंने आप लोगों को रिजल्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया है, जितना चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी है वो सारी इंपॉर्टेंट ही चीज़ें है। सो अगर और भी चीज़ें अगर हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, सो यही रिजल्ट उन लोगों ने वापस पेश किया, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि स्टैंड अलोन भी रहता है एंड कंसोलिडेटेड भी रहता है। सो कंसोलिडेटेड Result भी कंपनी के आउटस्टैंडिंग है, similar kind of an performance हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो आप चाहो तो ये डिटेल में सारी चीज़ें पढ़ सकते हो, बट मैंने शॉर्ट फॉर्म में आप लोगों को रिजल्ट बता दिया जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगा। बट कैसे अच्छा लगा, लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही शानदार रिजल्ट है। तो चलिए दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को कहा था वापस हम लोग गूगल के ऊपर आ चुके हैं। पंद्रह सौ के लेवल के ऊपर अभी ये स्टॉक जा चुका है। हज़ार के आसपास मैंने आप लोगों को कहा था ये स्टॉक खरीद लेना एंड ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, आने वाले दो से ढाई साल में ये स्टॉक आप लोगों को अठारह सौ दो हज़ार तक भी जाते हुए देखने को मिल सकता है। देखिए इसके जो नॉर्मल प्रोडक्ट्स है कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड, जैसे doctor Fixit and all that जो प्रोडक्ट है वो तो नॉर्मल है, वो तो बहुत सारी कंपनियां बनाती है। बट फेविकॉल, फेविस्टिक, फेविक्विक, ये जो चिपचिपा वाले जो ग्लू वाले जो इनके प्रोडक्ट्स है ना, इनको जो टक्कर देने वाले बाकी प्रोडक्ट्स है ना वो बहुत सारे कम है, इतने कोई दम वाले नहीं रखते। सो, इसीलिए इस कंपनी को बहुत ही अच्छा खासा फायदा होता है एंड Result भी आप उसी के वजह से देख सकते हो, बहुत ही शानदार एंड आउट परफॉर्म वाला रह चुका है। सो, चाहे कंपनी का एक दिन का चार्ट पैटर्न देखे, पाँच दिन का चार्ट पैटर्न देखे, एक महीने का देखे, एक साल का देखे, पाँच साल का देखे या फिर ऑल टाइम का चार्ट पैटर्न देखे, हमेशा आप लोगों को ये अप ट्रेंड में ही नजर आएगा। सो, याद रखना दोस्तों, ये पाँच सारे के सारे चार्ट पैटर्न आप लोगों को पॉजिटिव रिटर्न बता रहे। इसका मतलब ये चीज़ आप लोगों ने नोट डाउन करनी है कि कभी ना कभी तो गिरावट तो आएगी। सो गिरावट से आप लोगों को डरना नहीं है कि एग्जिट कर लूँ, एग्जिट कर लूँ, कौन सा लेवल पे एग्जिट कर लूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। कुछ नहीं मिलेगा आप लोगों को, सिर्फ आपका ब्रोकरेज चला जाएगा एंड टैक्स चला जाएगा। वापस ये स्टॉक उतनी स्पीड से रिकवर करने वाला स्टॉक है। एंड जैसे मैंने आपको कहा कि निफ्टी फिफ्टी की रीबैलेंसिंग होगी तब ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग दावेदार है कि ये निफ्टी फिफ्टी में भी आ सकता है। सो ये भी बात आप लोगों ने याद रखनी चाहिए। अगर ये निफ्टी फिफ्टी में आ जाता है सो डेफिनेटली सत्रह सौ तक ये स्टॉक जरूर जाएगा। सो होप करते हैं ये अगर गया तो अच्छी बात है, क्योंकि ये ऑलरेडी हमारे पोर्टफोलियो में रखा हुआ है। सो, आज के दिन का चार्ट पैटर्न जिस तरीके से मैंने कहा कि आप इसका पी रेशो देख सकते हैं, जिस सेक्टर में कंपनी काम करती है थर्टी का पी रेशो, बट ये कंपनी चल रही है सिक्सटी एट के ऊपर। बट जैसे मैंने कहा कि ये जो टूल होता है कि पी रेशो ज़्यादा है इसीलिए हम लोग सिलेक्ट नहीं करेंगे, ये बहुत ही गलत टूल होता है दोस्तों। यस, आप थोड़ा सा कॉशियस के लिए कर सकते हैं, बट अच्छे शेयर हमेशा आप लोगों को अच्छे दाम पे ही मिलेंगे। अगर आप सोचते हैं ये शेयर आ जाएगा पाँच सौ छः सौ तो इतना पॉसिबल नहीं है दोस्तों, क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने Result पेश किए उससे अंदाजा आप लोगों को आ जाएगा। उसी के साथ साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं क्वार्टर थ्री के Result one five zero nine and twenty nine Jan two thousand twenty. So company ने आज ही अपना फ्रेश फिफ्टी टू वीक हाई नहीं दोस्तों, मैं कट करना चाहूँगा, यहाँ पे मैं लिखना चाहूँगा ऑल टाइम का हाई। कंपनी ने ये हाई कभी भी नहीं बनाया। सो अंदाज़ा लगा सकते हैं कंपनी कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है। एंड अगर एक साल पहले भी आप इसको खरीद लेते तो हज़ार रुपये के आसपास ये स्टॉक आप लोगों को मिल रहा था। सो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो चलिए आज का दिन का परफॉर्मेंस कैसे रहा। सो तैंतालीस परसेंट तक की डिलीवरीज यहाँ पे उठाई गई है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। सो ओवरऑल सारी चीज़ें अच्छी है। कंपनी इंफॉर्मेशन में अगर हम लोग यहाँ पे डेटा देखते हैं, सो ये पुराना डेटा है, मतलब ये क्वार्टर वन के रिजल्ट है ट्वेंटी एट थाउजेंड, जो कि नेक्स्ट क्वार्टर टू में थर्टी टू थाउजेंड हो गए। अभी ये रिवाइज होकर आ जाएगा जब एन एस ई अपडेट कर देगी। उसी के साथ साथ कॉर्पोरेट एक्शन भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, दो हज़ार सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। कंपनी कंसिस्टेंटली डिविडेंड भी देती है, डिविडेंड बढ़ा के देती है। बीच में दो हज़ार अठारह में कंपनी ने बायबैक भी लाया था। सो ओवरऑल कंपनी ने कैश भी डिस्ट्रीब्यूट किया था। उसी के साथ साथ शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख सकते हो दोस्तों, लगभग सत्तर परसेंट के आसपास के शेयर प्रमोटर्स के पास है। कितने शेयर्स गिरवी है, सो खुद आप डेटा देख सकते हो, कोई भी शेयर गिरवी नहीं है। आपको कौन सा पैरामीटर चाहिए दोस्तों कि ये शेयर में इन्वेस्ट करने के लिए आप रुके हुए हो? कब से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ऐसे शेयर आप लोगों के पोर्टफोलियो में रहने चाहिए जो कि एक शानदार रिटर्न आप लोगों को जरूर कमा के देती है। चलिए और एक पैरामीटर दिखा देता हूँ जो कि आप लोगों को बैलेंस शीट में भी देखने को मिल जाएगा। तो थोड़ा सा मैं स्क्रॉल डाउन कर लेता हूँ। सबसे पहले हम लोग चेकआउट करेंगे इस कंपनी के रिजर्व्स। सो आप यहाँ पे देख सकते हो रिजर्व्स जो कंपनी के है three three four eight crore, three five one three crore, अभी four thousand one thirty five crore. So company के रिजर्व्स कंसिस्टेंटली बढ़ रहे। रिजर्व्स मतलब क्या, बहुत सारे लोग पूछते हैं रिजर्व्स मतलब बहुत ही सिंपल है दोस्तों। दस रुपया आपको दिया था, उसमें से चार खर्चा हो गया, सो आपके छः रुपया प्रॉफिट। छः में से भी आप लोगों ने कुछ चीज़ें यूज़ करने के लिए दो रुपया खर्चा किया एंड बाकी जो बचा हुआ पैसा है वो आपके पास एक्सेस पड़ा है, उसको ही बोलते हैं रिजर्व्स, जो हम लोग साइड में निकाल के रख देते हैं। सो जितना कंपनी का पैसा साइड में निकाल के रखना हुआ रिजर्व्स बढ़ता है उतनी अच्छी बात है। उसी के साथ साथ ज़बरदस्त थिंग दोस्तों, ये देखिए आप देख सकते हो डेट फ्री कंपनी, इतना ज़बरदस्त बिजनेस मॉडल एंड उसी के साथ साथ डेट फ्री, इतना आप लोगों को ज़बरदस्त स्टॉक ये आप लोगों के सामने आप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो कितनी अच्छी ये स्टॉक है। उसी के साथ साथ कैश एंड बैंक बैलेंस, पहले कंपनी के पास पचास करोड़ कैश था, सतहत्तर करोड़ हुआ एंड उसके बाद एक सौ सत्रह करोड़ हुआ। कैश एंड बैंक बैलेंस भी यहाँ पे बढ़ रहा है, रिजर्व्स भी बढ़ रहे हैं, कैश एंड बैंक बैलेंस भी बढ़ रहा है। कंपनी के ऊपर कोई कर्जा नहीं है, प्रमोटर होल्डिंग सेवेंटी परसेंट के आसपास है, कोई शेयर यहाँ पे गिरवी नहीं है, कंपनी कंसिस्टेंटली भाग रही है। आज ही कंपनी ने अपना फिफ्टी टू हाई अचीव किया, उसी के साथ साथ ऑल टाइम हाई अचीव किया। कंपनी ने सैंतालीस परसेंट तक की जंप यहाँ पे अपने क्वार्टरली प्रॉफिट में बता दी है ईयर ऑन ईयर बेसिस। उसी के साथ साथ अगर और भी पैरामीटर देखते हैं, ऑल टाइम का चार्ट पैटर्न भी पॉजिटिव है। सारी चीज़ें कंपनी डिविडेंड भी देती है, हाल ही में बायबैक भी दिया था। इतनी सारी मैंने आप चीज़ें आपके सामने बता दी दोस्तों। बता दो ये इस कंपनी में क्या कमी है, बहुत ही शानदार कंपनी है। एंड इसीलिए मैंने आप लोगों को हज़ार के लेवल पे जब भी चल रहा था तभी भी यही क्वेश्चन जो रिपीट होता है, कौन से लेवल पे खरीदे, तभी मैंने कहा था अरे खरीद लो, कौन से भी लेवल पे खरीद लो, वो क्या हज़ार लाइफ टाइम नहीं रहने वाला है, वो तोड़ के आगे चला जाएगा। सो यही कहना चाहता हूँ।
कंपनी बहुत ही शानदार है दोस्तों। एंड फिर भी अगर आप लोगों को लेवल देखना है तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि अगर ये कंपनी पंद्रह सौ के ऊपर ही टिक जाती है सो डेफिनेटली उसके बाद वापस कभी नीचे आएगी तो पंद्रह सौ के लेवल पे आप चाहो तो एंटर कर सकते हो। बट अगर ये कंपनी कर, करेक्ट होकर नीचे आ जाती है पंद्रह सौ के नीचे, सो डेफिनेटली one four five zero के यहाँ पे आप लोगों को एक बाइंग जोन देखने को मिलता है। अगर वो भी टूट गया so one four double zero ये भी एक बाइंग बाइंग जोन है। टेंशन मत लेना दोस्तों, कौन से भी लेवल पे एंटर कर लो, बिलीव मी, या आगे जाके आप लोगों को छः महीने बाद सत्रह सौ अठारह सौ भी देखने को मिल सकती है। एंड जैसे मैंने कहा अगर ये निफ्टी फिफ्टी में आ जाए सो डेफिनेटली ये तो और भी तेज़ भागने वाला स्टॉक है। सो ये सारी चीज़ों को आप लोगों ने कंसिडर करना है। जिस तरीके से मैंने कहा कि रिजल्ट मुझे बहुत ही शानदार लगे, बट कैसे लगे, लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही अच्छे हैं। तो I hope आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। So that's it, thank you very much, we will be meeting on our next video. तब तक के लिए बाय बाय।